हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का RC masala kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे बिल्कुल परफेक्ट तरीके से एकदम हलवाई जैसे जूसी और खस्ता बालूशाही, जो बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही स्वादिष्ट होता है, बहुत ही जूसी होता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, कैसा लगा कमेंट्स में बताइएगा। तो आइए बनाते हैं। इसको बनाने के लिए हमने लिया है दो कप मैदा, आप इसकी जगह गेहूँ का आटा भी लग सकते हैं। एक चम्मच हम इसमें बेकिंग सोडा ऐड करेंगे, आधा चम्मच हम इसमें दरदरा कूटा हुआ सौंफ ऐड करेंगे, एक चुटकी हम इसमें नमक ऐड करेंगे और दो बड़े चम्मच हम इसमें देसी घी ऐड करेंगे। आप इसकी जगह तेल मत डालिएगा, देसी घी इस्तेमाल करिएगा, जिससे स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसको हम अच्छे से मैश करते हुए मैदा और घी को मिक्स करेंगे इस तरह से हाथ से, देखिए हाथ पे मलते हुए। तो देखिए ये हमारा घी और मैदा एकदम परफेक्ट है। अब इसमें जो है हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और ऐड करके हम आटे को एक साथ मिक्स करेंगे। हमें ये गूँथना नहीं है, केवल सभी आटा को एक साथ मिक्स करना है, ये बिना गूँथे हमें बनाना है। तो देखिए हम इस तरह से इसको थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इस तरह से हम पूरे मैदे को एक साथ करेंगे। तो देखिए हमने इसे बिना गूँथे एक साथ इस तरह से कर लिया है। देखिए हमारा ये अच्छे से हो गया है और देखिए कितना जालीदार है। अब इसको हम जो है ढक करके रख देंगे दस मिनट रेस्ट करने के लिए। अभी हमारा दस मिनट रेस्ट कर रहा है। तो आइए इधर हम चाशनी तैयार करते हैं। तो इस चाशनी के लिए हमने एक भगोने में दो कटोरी चीनी लिया है। अब एक कटोरी हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसको हम चलाते हुए मिक्स करेंगे अच्छे से और इसको चीनी को हम अच्छे से घुलने देंगे। तो देखिए ये हमारी चीनी अच्छे से घुल गई है। अब इसमें हम इलायची कूट करके डाल देंगे और इसको हम पकाएंगे। थोड़ा सा देखिए हम इसमें जो है कि फूड कलर ऐड किए हैं। अब ये हमारा लगभग पाँच मिनट पकते हो गया है। अब ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट चाशनी एक तार की बन गई है। देखिए हम ठंडा करके इसको देखेंगे तो हमारी ये चिपचिपी हो जाएगी और एक तार की चाशनी है। अब इसको हम एक चम्मच नींबू का जूस इसमें ऐड कर देंगे ताकि ये हमारी चाशनी क्रिस्टल नहीं होगी, जमेगी नहीं ठंडा होकर। अब हमारी चाशनी तैयार हो चुकी है। इधर देखिए दस मिनट हो चुका है। आटा देखिए हमारा कितना अच्छे से जैसे लग रहा है परतदार बना हुआ है इस तरह। तो ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट आटा तैयार हो गया है। अब इसको हमें गूँथना नहीं है, बस केवल हम इसको छोटी-छोटी लोई लेंगे और इस तरह से गोला करके हल्का सा प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद देखिए इस तरह से कोई चीज़ गोला लेंगे हम इसको और पूरा इसको हम आर पार इस तरह से होल करेंगे। देखिए हमने इस तरह से कर दिया है इसको। अब इसको हम निकाल लेंगे और इसी तरह से देखिए हमने बना लिया है। इसी तरह से सभी आटा से हम बना लेंगे।
तो ये देखिए हमने बना लिया है। अब हमने गैस पे रख दिया है कुकिंग ऑयल। देखिए कुकिंग ऑयल बहुत हल्का ही गर्म करना है हमें। तो देखिए हमने थोड़ा सा इसमें मैदे की गोली को डाला है। थोड़ा सा इसमें देखिए बबल्स आ रहे हैं, मतलब हमें इतना ही तेल गरम चाहिए। अब हम इसमें बालूशाही को डाल देंगे और गैस का फ्लेम हम जो है बिल्कुल धीमा रखेंगे और बीच-बीच में हम इसको मीडियम कर देंगे कुछ मिनट के लिए और फिर इसको हम बिल्कुल धीमा कर देंगे और ये हमें बिल्कुल पलटना नहीं है। इस तरह से देखिए हम डाल दिए हैं। थोड़ी देर बाद जब हमारा एक तरफ से ये सिक जाएगा तो खुद जो है हमारे ये बालूशाही तेल पर तैरने लगेंगे। तो देखिए ये हमारा तैरने लगा है। अब इसको हम पलट देंगे। तो देखिए हमारा ये एक तरफ से ये ब्राउन भी हो चुका है। अब सभी को हमने पलट दिया है और हमें सुनहरा होने तक इसे तलना है, बिल्कुल लो फ्लेम पर। तो देखिए ये हमारा सुनहरा हो चुका है। अब इसको हम निकाल लेंगे। तो देखिए हमने इसे निकाल लिया है। अब ये चाशनी अगर हमारी ठंडी हो गई हो तो इसको हम गर्म कर लेंगे और गर्म करके हम इसमें डालेंगे। तो देखिए हमने सभी को डाल दिया है। अब इसके ऊपर से हम जो है चाशनी को डालेंगे। तो देखिए हमारा चाशनी ये डाल दिए हैं इसको हम। अब इसी तरह से हम इसको दो से तीन मिनट एक तरफ से रहने देंगे। अब दो तीन मिनट हमारा जो है एक तरफ डले हो चुका है। अब इसको दो तीन मिनट होने के बाद हम जो है इसको हम पलट देंगे। इस तरह से देखिए दूसरी तरफ से हम पलट देंगे इसे। तो हम सभी को इसी तरह से पलट देंगे और इसको हम ढक के रख देंगे सात से आठ मिनट तक। तो देखिए हम इसको ढक दिए हैं। अब सात से आठ मिनट हो चुका है। अब ये हमारी चाशनी अच्छे से सोख कर ली है। अब इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो देखिए इसे हमने निकाल लिया है। इसी तरह बाकी बचे हुए हम बालूशाही को भी तल लेंगे और इसी तरह से चाशनी में डाल लेंगे। तो देखिए हमने बाकी को भी डाल दिया है और देखिए हमने इसे सर्व कर लिया है और इसको हम थोड़े से ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर देंगे। आप चांदी का वर्क भी इस पर लगा के गार्निश कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारी कितनी टेस्टी और परफेक्ट तरीके से एकदम बालूशाही बन करके तैयार है। तो देखिए कितनी जूसी है। तो दोस्तों ये हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो like करिए, share करिए, कमेंट्स करिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।